किसी के घर महवान बन कर जाएं तो भूल कर भी ना करें ये काम नमस्कार में हुसिम रन और आप देख रहे हैं नेक्स नाइम स्पीछ वे आचारे चानक्य के नीती शास्त्र में लिखी बातों का आज भी लोग पालन करते हैं चानक्य नीती भारत की सबसे प्रिये लोग नीतियों में से एक है जिसमें जीवन के विभिन्न पहलू का अवर्ण दिनता है ऐसे में आचारे चानक्य ने अपने नीती शास्त्र में बताया है कि यदि आप किस दूसरे के घर महमान बन कर जाएं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आपका मान सम्मान विज्टेदारों के बीच में बना रहे हैं देखे चानक्य नीती में बताया गया है कि व्यक्ति को कभी भी बिना वजह किसी के घर महमान बन कर नहीं जाना चाहिए इससे आपका सम्मान कम हो सकता है ऐसे में व्यक्ति को किसी काम से या फिर बुलावे पर ही किसी दूसरे व्यक्ति के घर जाना चाहिए वहीं हमेशा किसी महमान के घर जाने से पहले उससे एक बार पूछ लेना चाहिए और इसके बाद ही किसी दूसरे के घर महमान के रूप में जाना चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आप कमान सम्मान बना रहता है आचारे चालक्य का ये भी कहना है कि बिना किसी काम की किसी व्यक्ति के घर ज्यादा दिनों तक नहीं रुखना चाहिए क्योंकि मेहमान केवल कुछ दिनों के लिए ही अच्छे लगते हैं, ऐसे में ज्यादा दिनों तक भी किसी के घर रुखने से इस व्यक्ति नजरों में आपकी इज़ट कम हो सकती है, आपकी इज़ट घटने लग सकती है, तो यह आप भी इस प्रकार की गलतिया कर रहे हैं, त 69 spiritual तब तब के लिए हिन्यवार